नमस्कार दोस्तों, welcome to RAMESH ACADEMY. स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आइए हम लोग शुरू करते हैं फिर से मैथ का क्लास। जैसा कि हम लोगों ने लास्ट क्लास में हम लोगों ने देखा था परसेंटेज टू फ्रैक्शन और फ्रैक्शन टू परसेंटेज चेंज करने देखा था। आज हम लोग जैसे कि यहाँ पे हम लोगों ने जैसे कोई भी अगर दिया हुआ है फ्रैक्शन तो उसको हम लोग बार बार जैसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर उसके बाद में कटाएंगे, फिर लिखेंगे, तो इतना करेंगे तो, तो, तो बहुत टाइम लग जाएगा। इसीलिए हम लोग कुछ बेसिक फ्रैक्शन है उसको हम लोग याद ही रख लेंगे। तो धीरे धीरे करके हम लोग देखते हैं, जो जो आप लोगों को याद होगा वो लोग आप लोग ऑलरेडी याद होगा ही, लेकिन इसे आप लोग याद करने की भी कोशिश मत कीजिएगा, बस इसे एक बार लिख लीजिए, फिर उसके बाद में दोबारा इस वीडियो को देख लीजिएगा। और जैसे जैसे आगे क्लासेज होंगे वैसे वैसे आपको इसके बारे में जानकारी भी प्राप्त होती चली जाएगी और अपने आप ये याद हो जाएगा। लेकिन एक जगह रहेगा तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। जैसे मान लीजिए कि एक, एक का परसेंटेज जो होता है वह हम लोग जानते हैं हंड्रेड परसेंट हो जाता है। एक बोले या हंड्रेड परसेंट बोले, दोनों का बात बराबर ही होता है। उसके बाद में दूसरा देख लेते हैं। दूसरा है आपका एक बटा दो, तो एक बटा दो का परसेंटेज जो हो जाएगा वह हो जाएगा आपका फिफ्टी परसेंट। इसको आप लोग चेक भी कर सकते हैं। वन बटा टू को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो पचास परसेंट हो जाएगा। इस, इसको हम लोग डायरेक्ट याद ही रखेंगे। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है एक बटा तीन, तो एक बटा तीन का परसेंटेज कितना हो जाएगा, तो एक बटा तीन का परसेंटेज जो होगा वह हो जाएगा तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट हो जाएगा। उसी तरह से आपका दिया हुआ है एक बटा चार, तो एक बटा चार का परसेंटेज कितना हो जाएगा, तो एक बटा चार का परसेंटेज हो जाएगा आपका पच्चीस परसेंट हो जाएगा। फिर उसके बाद में दिया हुआ है एक बटा पाँच, तो एक बटा पाँच का परसेंटेज कितना हो जाएगा, तो एक बटा पाँच का परसेंटेज हो जाएगा आपका बीस परसेंट हो जाएगा। उसके बाद में हम लोग देख लेते हैं फिर नेक्स्ट एक बटा छः का, तो एक बटा छः का परसेंटेज जो याद लिखेंगे वह हो जाएगा आपका सिक्सटीन पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट हो जाएगा। उसी तरह से एक बटा सात, तो एक बटा सात का परसेंटेज कितना हो जाएगा, तो एक बटा सात का परसेंटेज हो जाएगा फोर्टीन पूर्णांक टू बटा सात परसेंट हो जाएगा, यानी कि चौदह पूर्णांक दो बटा सात परसेंट हो जाएगा एक बटा सात का परसेंटेज। उसके बाद में एक बटा आठ का देखेंगे तो एक बटा आठ का परसेंटेज कितना हो जाएगा, तो एक बटा आठ का परसेंटेज हो जाएगा बारह पूर्णांक एक बटा दो परसेंट हो जाएगा। फिर उसके बाद में एक बटा नौ का परसेंटेज कितना हो जाएगा, तो एक बटा नौ को मतलब कि हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके आप लोग देख भी सकते हैं, तो एक बटा नौ का परसेंटेज हो जाएगा ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ परसेंट हो जाएगा। उसके बाद में एक बटा दस का परसेंटेज तो सबको याद रहता है, यह हो जाएगा आपका दस परसेंट हो जाएगा। उसके बाद में हम लोग याद रखेंगे एक बटा ग्यारह का परसेंटेज, तो एक बटा ग्यारह का परसेंटेज जो हो जाएगा वह हो जाएगा नाइन पूर्णांक एक बटा ग्यारह परसेंट हो जाएगा। उसी तरह से आप देख लेंगे एक बटा बारह का परसेंटेज, तो एक बटा बारह का परसेंटेज कितना हो जाएगा, तो एक बटा बारह का परसेंट हो जाएगा एट आठ पूर्णांक एक बटा तीन परसेंटेज हो जाएगा। उसके बाद में एक बटा तेरह का परसेंटेज निकालेंगे तो एक बटा तेरह का परसेंटेज कितना हो जाएगा, सात पूर्णांक नौ बटा तेरह परसेंट हो जाएगा। उसी तरह से एक बटा चौदह का परसेंटेज निकालेंगे तो एक बटा चौदह का परसेंटेज कितना हो जाएगा, तो एक बटा चौदह का परसेंटेज जो हो जाएगा वह सात पूर्णांक सात पूर्णांक एक बटा सात परसेंट हो जाएगा। उसी तरह से निकालेंगे एक बटा पंद्रह का परसेंटेज, तो एक बटा पंद्रह का परसेंटेज कितना हो जाएगा, तो एक बटा पंद्रह का परसेंटेज हो जाएगा सिक्स पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट हो जाएगा। अगर हम लोग एक बटा सोलह का परसेंटेज निकालते हैं तो एक बटा सोलह का परसेंटेज जो होगा वह होगा सिक्स पूर्णांक एक बटा चार परसेंट। तो अभी फ़िलहाल में इतना ही तक हम लोग परसेंटेज मतलब देखेंगे और आगे जैसे जैसे क्लास आएगा वैसे वैसे इसमें और भी परसेंटेज या इसके मल्टीपल को हम लोग ऐड करते जाएंगे। तो आप लोग इसे इसे याद करने की ज़रूरत नहीं है, जैसे जैसे हम लोग का क्लास होगा और क्वेश्चन करेंगे तो ये अपने आप आपको याद हो जाएगा। तो बस आप लोग को एक बार ध्यान में रख लीजिए कि जैसे वन का जो होगा वह हंड्रेड परसेंट होता है, वन बटा दो का होगा फिफ्टी परसेंट हो जाएगा। इसको जहाँ भी आपको दिक्कत हो रहा है तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके उसको आप देख लीजिए। वन बटा तीन का जो होगा वह होगा तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंटेज हो जाएगा। एक बटा चार का होगा पच्चीस परसेंट होगा, एक बटा पाँच का होगा बीस परसेंट होगा, एक बटा छः का होगा सिक्सटीन पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट हो जाएगा, एक बटा सात का होगा चौदह पूर्णांक दो बटा सात परसेंट हो जाएगा और एक बटा आठ का जो होगा वह बारह पूर्णांक एक बटा दो परसेंट हो जाएगा, एक बटा नौ का जो होगा वह ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ परसेंट हो जाएगा, एक बटा दस का जो होगा वह दस परसेंट हो जाएगा, एक बटा ग्यारह का जो होगा नौ पूर्णांक एक बटा ग्यारह परसेंट हो जाएगा, एक बा बारह एक बटा बारह का जो परसेंटेज होगा आठ पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट हो जाएगा, एक बटा तेरह का जो है वह हो जाएगा सात पूर्णांक नौ बटा तेरह परसेंट हो जाएगा, एक बटा चौदह का जो होगा वह सात पूर्णांक एक बटा सात परसेंट हो जाएगा, एक बटा पंद्रह का जो होगा वह छः पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट हो जाएगा, एक बटा सोलह का जो होगा वह छः पूर्णांक एक बटा चार परसेंट हो जाएगा। इस तरह से आप आप लोग हमेशा इसको याद रखेंगे। जैसे यदि हमको निकालना हो इसके बाद में पाँच बटा नौ का परसेंटेज निकालना हो कि पाँच बटा नौ का परसेंटेज कितना होगा, तो आप लोग हमेशा याद रखिए कि एक बटा नौ का कितना परसेंटेज होता है, तो एक बटा नौ का परसेंटेज जो होता है हमेशा एक बटा नौ जो जो पार्ट दिया हुआ है ना तो उसका एक बटा नौ नीचे जो दिया हुआ है उसी को हम लोग याद रखेंगे। तो एक बटा नौ का परसेंटेज जैसे हम लोग जानते हैं वह होता है ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ परसेंट हो जाए होता है। तो यह कितना गुना है, पाँच गुना है, तो ये भी पाँच गुना हो जाएगा। तो ग्यारह बटे ग्यारह पचे पचपन, यहाँ पे वन बटा नौ है तो पाँच बटा नौ परसेंटेज हो जाएगा। इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह से यदि पाँच बटा नौ की जगह पर यदि अगर आपको दूसरा कोई भी देता है, जैसे मान लीजिए कि आठ बटा नौ परसेंटेज दे दे, तो आठ बटा नौ परसेंटेज दिया है यानी कि ये आठ गुना है, तो यह यानी कितना हो जाएगा ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, और यहाँ पे हो जाएगा आठ डिवाइडेड बाई नौ परसेंट, यानी कि ये हो जाएगा अट्ठासी पूर्णांक आठ बटा नौ परसेंट। इसी तरह से आगे हम लोग देखते हैं। अब इसके बाद में आगे देख लेते हैं, आगे क्या है आपका, जैसे एक बटा नौ को हम लोग देख लिए, पाँच बटा नौ को देख लिए और आठ बटा नौ को देख लिए। यदि मान लीजिए कि अब इसकी जगह पर सात बटा नौ अगर दिया रहे तो सात बटा नौ का कितना परसेंटेज हो जाएगा, तो जैसे हम लोग जानते हैं एक बटा नौ का कितना परसेंटेज हो जाता है, एक बटा नौ का परसेंटेज जो होता है वह होता है ग्यारह पूर्णांक एक बटा नौ परसेंट हो जाता है। तो सात गुना है तो ग्यारह सत्ते सतहत्तर हो जाएगा और फिर सात से मल्टीप्लाई करेंगे यानी कि सात बटा नौ परसेंटेज हो जाएगा, ठीक है।
उसी तरह से हम लोग जितना भी इसका दिया रहा है मल्टीपल, तो जितना मल्टीपल होगा उससे हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे और वह लिख देंगे। तो आपको याद करने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है, जस्ट आप समझते चलिए, धीरे धीरे प्रैक्टिस करने के साथ साथ ये आपको अपने आप याद हो जाएगा। उसके बाद में जैसे मान लीजिए कि यदि दिया रहे कि सात बटा ग्यारह का निकालना है तो सात बटा ग्यारह का कितना परसेंटेज परसेंटेज होगा, तो जैसे हम लोग जानते हैं एक बटा ग्यारह का कितना परसेंटेज होता है, तो एक बटा ग्यारह का जो परसेंटेज होता है वह होता है नाइन पूर्णांक एक बटा ग्यारह परसेंट होता है। या यह सात गुना है तो सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, नौ सौ तिरसठ हो जाएगा। फिर सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सत्ते सात, यानी कि सात बटा ग्यारह परसेंट हो जाएगा। तो इस तरह से ये इसका परसेंटेज हो गया। फिर उसके बाद में यदि मान लीजिए कि सात बटा ग्यारह की जगह पर यदि नौ बटा ग्यारह का परसेंटेज पूछे तो नौ बटा ग्यारह यानी कि यह एक बटा ग्यारह से कितना गुना है, तो नौ गुना है, तो नौ से मल्टीप्लाई कर देंगे यानी कि नौ नौ इक्यासी हो जाएगा, यह हो जाएगा नौ एकम नौ, यानी कि नौ बटा ग्यारह परसेंट हो जाएगा। इसी तरह से निकल लिख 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 लेंगे। उसके बाद में यदि मान लीजिए कि दस बटा ग्यारह पर का परसेंटेज निकाल निकालने के लिए बोले तो यह दस गुना है तो दस से मल्टीप्लाई कर देंगे यानी कि दस नवा नब्बे और यह हो जाएगा दस से कम दस, दस बटा ग्यारह परसेंट। इस तरह से ये आंसर हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट यदि मान लीजिए कि इस तरह से यदि कोई दिया रहे कि थ्री बटा आठ का परसेंटेज निकालना है तो थ्री बटा आठ का है तो हम लोग क्या याद किए हैं, एक बटा आठ का निकाले हैं, तो एक बटा आठ का परसेंटेज कितना होता है, तो हम लोग जानते हैं एक बटा आठ का परसेंटेज जो होता है वह बारह पूर्णांक एक बटा दो परसेंटेज होता है, ये हम लोग याद रखेंगे। तो इसी से ये थ्री बटा आठ निकल जाएगा, यानी कि तीन गुना है तो यह हो जा, कितना हो जाएगा, तो तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे यानी कि हो जाएगा कितना, तो हो जाएगा आपका बारह तिहाई छत्तीस, या तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन बटा दो परसेंटेज हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे हम लोगों ने सबसे पहले मैंने बताया था कि ये जो रिमाइंडर होता है वह डिवाइजर से बड़ा होना चाहिए, सॉरी छोटा होना चाहिए। ये तो बड़ा है तो इसको फिर से हम लोग इसको हम लोग चेंज करेंगे तो यह कितना हो जाएगा, ये तो छत्तीस प्लस तीन बटा दो होता ही है, तो ये तीन बटा दो को चेंज करेंगे तो दो एकम दो एक, एक बटा दो हो जाएगा। तो एक जो है वह इससे मतलब कि जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, दो एकम दो एक तीन बटा तीन, यानी कि हो जाएगा सैंतीस पूर्णांक एक बटा दो परसेंट हो जाएगा, थ्री बटा एट का वैल्यू। यानी कि यहाँ पे दो एकम दो एक तीन, एक पूर्णांक एक बटा दो है, वह एक जो है वह इसमें जाके ऐड हो जाएगा, यानी कि सैंतीस पूर्णांक एक बटा दो परसेंटेज हो जाएगा। उसी तरह से यदि मान लीजिए कि आपका पूछे कि पाँच बटा आठ कितना होगा, तो पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा आपका बारह पच्चीस साठ, और फिर पाँच से करेंगे तो पाँच बटा दो परसेंट हो जाएगा। लेकिन इसको हम लोग चेंज करना पड़ेगा, तो चेंज करेंगे तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा दो पूर्णांक एक बटा दो परसेंट, यानी कि दो दूनी चार एक पाँच बटा दो परसेंट हो जाएगा। तो ये दो को हम लोग इसमें ऐड कर देंगे, यानी कि कितना हो जाएगा सिक्सटी प्लस टू, यानी कि सिक्सटी टू पूर्णांक एक बटा दो परसेंटेज हो जाएगा, सिक्सटी टू पूर्णांक एक बटा दो परसेंटेज हो जाएगा पाँच बटा एट का फ्रैक मतलब परसेंटेज। उसके बाद में यदि सात बटा आठ अगर पूछ देता है तो सात से मल्टीप्लाई कर देंगे, वन बटा आठ को तो सात से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, तो बारह सत्ते चौरासी हो जाएगा और सात बटा दो परसेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे सात बटा दो को तो हटाएंगे तो दो तीन छः एक एक बटा दो यानी कि सात बटा दो हो जाएगा, तो तीन यहाँ पे ऐड कर देंगे तो चौरासी तीन सतासी पूर्णांक एक बटा दो परसेंटेज हो जाएगा। इस तरह से हम लोग लिख लेंगे। अब उसके बाद में देखते हैं, जैसे मान लीजिए कि अब आगे जैसे आपको निकालना पड़े पाँच बटा सात का यदि पूछ देता है तो पाँच बटा सात का परसेंटेज कितना होगा, तो इसके लिए हमको सबसे पहले जानना पड़ेगा कि एक बटा सात का कितना होता है। तो हम लोग जानते हैं एक बटा सात का परसेंटेज हम लोगों ने याद किया था कितना था, तो वह था फोर्टीन पूर्णांक दो बटा सात परसेंटेज था। तो इसको हम लोग हमेशा याद रखेंगे। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, पाँच बटा सात का यदि पूछ रहा है तो पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो चौदह पच्चीस सत्तर यानी कि चौदह पच्चीस सत्तर हो गया। फिर पाँच से गुना करेंगे तो पाँच दूनी दस बाई सात परसेंटेज हो जाएगा। लेकिन यह रिमाइंडर जो है बड़ा है तो यहाँ पे फिर से एक बार डिवाइड करेंगे तो सात एकम सात और तो सात से घटाएंगे तो तीन, तो तीन बटा सात परसेंटेज हो जाएगा। तो एक को यहाँ पे ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, इकहत्तर पूर्णांक तीन बटा सात परसेंटेज हो जाएगा। इस तरह से हम लोग देखते हैं नेक्स्ट। और इसी तरह से अब नेक्स्ट लिखते हैं, जैसे यहाँ पे पाँच बटा सात को हम लोग देख लिया है। यदि आपसे पूछ दे कि चार बटा सात का कितना होगा तो चार बटा सात का हम लोग क्या करेंगे, चार से मल्टीप्लाई करेंगे एक बटा सात में, तो चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा चौदह चौका छप्पन और हो जाएगा यहाँ पे चार दूनी आठ बाई सात परसेंट। यहाँ पे आठ बटा सात, आठ जो है बड़ा है सात से, तो यहाँ पे करेंगे सात एकम सात, एक पूर्णांक एक बटा सात हो जाएगा। तो इसको हम लोग ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, छप्पन एक संतावन, संतावन पूर्णांक एक बटा सात परसेंटेज हो जाएगा। उसी तरह से नेक्स्ट अब, अब हम लोग देख लेते हैं कि नेक्स्ट में क्या होगा। नेक्स्ट में हो जाएगा आपका चार बटा सात के बाद में हम लोग देखते हैं आपका, जैसे मान लीजिए कि आपको छः बटा सात ही अगर पूछ दे, जैसे मान लीजिए कि छः बटा सात अगर पूछ देता है, छः बटा सात को हम लोग क्या करेंगे तो छः, छः से यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो छः से मल्टीप्लाई कर देंगे क्या हो जाएगा, तो चौदह छः चौरासी हो जाएगा और छः दूनी बारह बाई सात परसेंटेज हो जाएगा। यहाँ पे बारह तो बड़ा है तो सात एकम सात और सात एकम सात पाँच बटा सात परसेंटेज हो जाएगा। तो एक को यहाँ पे ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, पचासी पूर्णांक पाँच बटा सात परसेंटेज हो जाएगा। इस तरह से हम लोग छः बटा सात का भी निकाल लेंगे। इस तरह से जितना भी दिया रहे उस, उसका हम लोग निकाल सकते हैं। इसके अलावा यदि मान लीजिए कि अब देख लेते हैं एक बटा छः पर, यानी कि यदि मान लीजिए कि पाँच बटा छः परसेंट का परसेंटेज निकालने के लिए पूछ दे तो इसके लिए हम लोग को सबसे पहले याद रखना होगा कि एक बटा छः का कितना होता है। तो हम लोग जानते हैं एक बटा छः का होता है सिक्सटीन पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट होता है। ठीक है, तो इसमें क्या करेंगे, एक पाँच बटा छः है तो इसे पाँच से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे, तो पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, सोलह पच्चीस अस्सी हो जाएगा, अस्सी पूर्णांक पाँच दूनी दस, दस बटा तीन परसेंटेज हो जाएगा। यानी कि लेकिन ये दस जो है वह बड़ा है तीन से, तो यहाँ पे करें करेंगे तीन तीन नौ एक पूर्णांक तीन बटा तीन परसेंटेज, इसको ऐड हम लोग कर देंगे तो अस्सी तीन तिरासी हो जाएगा, तिरासी पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट हो जाएगा।
यानी कि पाँच बटा छः का वैल्यू कितना हो जाएगा, तिरासी पूर्णांक एक बटा तीन परसेंटेज हो जाएगा। उसी तरह से यदि मान लीजिए कि अगर पूछ दे सात बटा बारह का फ्रैक्शन कितना होगा, तो सात बटा बारह का फ्रैक्शन याद रखने के लिए, लिखने के लिए आपको एक बटा बारह का आपको याद होना चाहिए। एक बटा बारह का कितना हो जाएगा, एट पूर्णांक आठ पूर्णांक एक बटा तीन परसेंटेज हो जाएगा। तो सात से मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ पे, सात बटा बारह निकालने के लिए तो सात से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो आठ सत्ते छप्पन और सात बटा तीन परसेंटेज हो जाएगा। तो, तो सात बटा तीन, सात तो बड़ा है, तो यहाँ पे करेंगे तीन दूनी छः, एक बटा तीन परसेंट, तो यहाँ पे दो को ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, छप्पन दो अंठावन, अंठावन पूर्णांक एक बटा तीन परसेंटेज हो जाएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर दिया रहे ग्यारह बटा बारह का निकालने के लिए, तो ग्यारह बटा बारह का कैसे निकालेंगे, जैसे कि हम लोग जानते हैं एक बटा बारह का कितना होता है, आठ पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट होता है। यहाँ पे ग्यारह गुना है तो आठ से मतलब मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, ग्यारह अठे अठासी और हो जाएगा ग्यारह डिवाइडेड बाई तीन परसेंट, यानी कि तीन से मल्टीप्लाई, तीन को मैंने डिवाइड करेंगे, क्योंकि ग्यारह जो है वह रिमाइंडर बड़ा है डिवाइजर से, तो इसलिए यहाँ पे करेंगे तीन तीन नौ और दो बटा तीन हो जाएगा। तो इस तीन को हम लोग ऐड कर देंगे तो अठासी तीन कितना हो जाएगा, इक्यानवे हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा आपका इक्यानवे पूर्णांक आपका हो जाएगा दो बटा तीन परसेंट हो जाएगा। फिर उसके बाद में हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट में क्या है कि जैसे मान लीजिए कि पाँच बटा बारह दिया रहा है, तो पाँच बटा बारह को अगर फ्रैक्शन में चेंज करना है तो एक बटा बारह दिया है तो यह पाँच गुना है, तो पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, पौने अठे चालीस और पाँच बटा तीन परसेंट हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे ये बड़ा है तो तीन एकम तीन एकम तीन और दो बटा तीन परसेंटेज हो जाएगा। इसको हम लोग ऐड कर देंगे तो चालीस प्लस एक एक हो जाएगा आपका इकतालीस पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट हो जाएगा। इस तरह से हम लोग इसका फ्रैक्शन निकालेंगे। उसी तरह से यदि मान लीजिए कि अगर दे देता है आपका पाँच बटा चौदह का परसेंटेज निकालने के लिए फ्रैक्शन दिया हुआ है, तो पाँच बटा चौदह का निकालना है तो हमको पता होना चाहिए कि एक बटा चौदह का क्या होता है। तो जैसे हम लोग जानते हैं एक बटा चौदह का जो परसेंटेज होता है वह होता है आपका सात पूर्णांक एक बटा सात परसेंट हो जा, हो जाता है। तो इससे पाँच पाँच बटा चार चौदह है तो पाँच गुना है तो पाँच से आपको मल्टीप्लाई कर देंगे, तो पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच सौ पैंतीस और पाँच बटा सात परसेंट हो जाएगा। तो इसको आपको चेंज करने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि यह पाँच जो है वह रिमाइंडर छोटा है और डिवाइजर से, तो इसीलिए ये इतना ही हो जाएगा आंसर। उसके बाद में आपको दिया हुआ है ग्यारह बटा चौदह अगर दिया रहे तो क्या करेंगे, ग्यारह गुना है तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, ग्यारह सत्ते सतहत्तर, फिर उसके बाद में है ग्यारह बाई सात परसेंटेज, तो ये तो बड़ा ग्यारह बड़ा है तो इसीलिए सात एकम सात, चार बाई सात परसेंटेज हो जाएगा। यानी कि अब इसको ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, अठहत्तर पूर्णांक चार बटा सात परसेंटेज हो जाएगा इस तरह से। उसके बाद में जैसे मान लीजिए कि अगर आपसे पूछे पूछ दे कि सात बटा पंद्रह का आपको निकालना है, पंद्रह तक सोलह तक हम लोगों ने पढ़ा था, देख लेते हैं। ये सात बटा पंद्रह अगर निकालना है तो सात बटा पंद्रह निकालने के लिए हमको पता होना चाहिए कि एक बटा पंद्रह का कितना होता है। तो एक बटा पंद्रह का कितना होता है, सिक्स पूर्णांक दो बटा तीन परसेंटेज होता है।
तो सिक्स, तो इसको हम लोग देख लेंगे, सात गुना है तो सात छक बयालीस हो जाएगा और हो जाएगा सात दूनी चौदह, चौदह बटा तीन परसेंट। तो इस तो बड़ा है तो यहाँ पे हो जाएगा तीन चौका बारह और दो बटा तीन परसेंट, इसको ऐड कर लेंगे तो बयालीस चार कितना हो जाएगा, छियालीस पूर्णांक दो बटा तीन परसेंटेज हो जाएगा। इस तरह से हम लोग हमेशा याद रखेंगे। और उसके बाद में यदि मान लीजिए कि इसके अलावा और नेक्स्ट कोई अगर दिया हुआ है, जैसे मान लीजिए कि आठ आठ बटा पंद्रह का ही फ्रैक्शन अगर निकालना रहे, मतलब परसेंटेज निकालना रहे, आठ बटा पंद्रह तो खुद ही फ्रैक्शन में है, तो इसको अगर परसेंटेज निकालना है रहे तो एक बटा पंद्रह को देख लेंगे कितना है, सिक्स पूर्णांक दो बटा तीन परसेंट है, तो इसे आठ से हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे, तो आठ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना हो जाएगा, आठ छः अड़तालीस हो जाएगा और आठ दूनी सोलह डिवाइडेड बाई तीन परसेंट हो जाएगा। अब तो ये है तो तीन पचे पंद्रह हो जाएगा, तीन पचे पंद्रह एक बटा तीन परसेंटेज, तो इसको ऐड कर देंगे तो अड़तालीस पाँच तिरपन हो जाएगा, सॉरी अड़तालीस पाँच तिरपन हो जाएगा, तिरपन पूर्णांक एक बटा तीन परसेंटेज हो जाएगा। इस तरह से हम लोगों ने देख लिया कि जो हम लोगों ने बेसिक फ्रैक्शन पढ़ा था तो उस बेसिक फ्रैक्शन से और मल्टीपल फ्रैक्शन जैसे कैसे हम लोग निकाल सकते हैं। तो इसी के माध्यम से हम लोग को जितने भी मल्टीपल फ्रैक्शन है उसे हम लोग देख सकते हैं और हम लोग इसे निकाल भी सकते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं कुछ और कंसेप्ट को। जैसे मान लीजिए कि एक और कंसेप्ट हम लोग देख लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे दिया रहे एक हंड्रेड दिया रहे, हंड्रेड में से यदि घटाना हो तेईस पूर्णांक एक बटा ग्यारह को घटाना है तो इसको हम लोग कैसे घटाते हैं तो ये देख लेते हैं। जैसे अब दिया रहे हंड्रेड को तेईस पूर्णांक एक बटा दो से एक बटा ग्यारह से अगर माइनस करना रहे तो इसमें क्या करेंगे, तेईस को हम लोग एक बड़ा कर लेते हैं यानी कि चौबीस कर लेंगे। तो हंड्रेड को चौबीस से यदि मतलब माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, छिहत्तर हो जाएगा। अब क्या करेंगे, डिवाइड में इलेवन ही रख देंगे और इसमें एक से माइनस कर देंगे यानी कि दस, यानी कि छिहत्तर पूर्णांक दस बाई ग्यारह हो जाएगा। कैसे करेंगे, हंड्रेड को यदि माइनस करना है तेईस पूर्णांक एक बटा ग्यारह से तो तेईस को एक बड़ा कर देंगे चौबीस हो जाएगा, तो हंड्रेड माइनस चौबीस इक्वल टू छिहत्तर हो जाएगा और इसमें एक बटा ग्यारह दिया रहा है तो ग्यारह तो नीचे आएगा ही, एक यहाँ पे है तो ग्यारह माइनस एक इक्वल टू दस कर देंगे। कैसे करेंगे इसके बारे में भी हम लोग आगे देखेंगे, लेकिन पहले देख लेते हैं कैसे ये किया जाता है, चूँकि यही महत्वपूर्ण है कैसे करना है। उसके बाद में नेक्स्ट है, जैसे मान लीजिए दिया रहा है सत्रह माइनस तीन पूर्णांक नौ बटा सत्रह दिया रहा है, तो इसको आपको घटाना है, तो कैसे घटाएंगे हम, तो यहाँ पे तीन दिया हुआ है, तीन को चार कर दिए तो सत्रह माइनस चार इक्वल टू कितना हो जाएगा, तेरह हो जाएगा। और यहाँ पे नीचे सत्रह तो आएगा ही, तो सत्रह माइनस नौ, सत्रह माइनस नौ कितना हो जाएगा, आठ, यानी कि तेरह पूर्णांक आठ बटा सत्रह इसका आंसर हो जाएगा डायरेक्ट। उसके बाद में नेक्स्ट अगर आपको दिया रहा है, जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे दिया रहा है पाँच सौ, पाँच सौ दिया रहा है, अब पाँच सौ को माइनस करना है कितना से, ग्यारह पूर्णांक एक बटा दो से माइनस करना है, ग्यारह पूर्णांक एक बटा दो से माइनस करना है, तो क्या करेंगे, पाँच सौ को ग्यारह से नौ करके बारह से कर लेंगे, माइनस करेंगे, तो पाँच सौ को बारह से माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार सौ अट्ठासी हो जाएगा। और यहाँ पे एक बटा दो तो है ही, तो इसमें क्या करेंगे आपको हम, जैसे एक बटा दो मान लीजिए कि दो ही रहे तो क्या करेंगे, दो एकम दो तो नीचे रहेगा ही, दो एकम दो में से एक कर, कर देंगे माइनस तो एक हो जाएगा, यानी कि चार सौ अट्ठासी पूर्णांक एक बटा दो हो जाएगा। उसी तरह से अगर नेक्स्ट दिया रहे उनतीस माइनस छः पूर्णांक इक्यावन बाई संतानवे दिया रहे, इक्यावन बाई संतानवे, तो इसको हम लोग कैसे करेंगे, इसमें क्या करेंगे, उनतीस है तो छः को एक बढ़ा देंगे तो उनतीस माइनस सात कर देंगे, तो उनतीस माइनस सात कितना हो जाएगा, बाईस हो जाएगा। फिर उसके बाद में क्या करेंगे, नीचे तो संतानवे है तो संतानवे तो रहेगा ही, अब संतानवे को इक्यावन से माइनस कर देंगे, तो संतानवे को जब इक्यावन से माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा छियालीस, यानी कि बाईस पूर्णांक छियालीस बाई संतानवे हो जाएगा। अब उसके बाद में हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट में क्या है, जैसे मान लीजिए कि और भी देख लेते हैं, जैसे मान लीजिए कि तीस दिया रहा है, तीस से माइनस कितना करना है आपको, पाँच बटा उन्नीस को माइनस करना है, ठीक है। माने मान लीजिए कि एक पूर्णांक पाँच बटा उन्नीस को माइनस करना है, तो एक पूर्णांक पाँच बटा उन्नीस को जब माइनस करेंगे तो यहाँ पे एक दिया है तो एक को एक बढ़ा लेते हैं, यानी कि तीस माइनस दो हो जाएगा, यानी कि अट्ठाईस लिख दिए। और यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे उन्नीस तो रहेगा ही, तो उन्नीस में से पाँच को घटा देंगे, यानी कि कितना हो जाएगा आपको चौदह हो जाएगा, यानी कि अट्ठाईस पूर्णांक चौदह बटा उन्नीस हो जाएगा। उसके बाद में नेक्स्ट देख लेते हैं, बीस माइनस पाँच पूर्णांक ग्यारह बाई चालीस दिया हुआ है, तो क्या करेंगे, यहाँ पे पाँच दिया हुआ है तो पाँच को एक बढ़ा देंगे, यानी कि छः हो जाएगा, तो बीस माइनस छः इक्वल टू चौदह हो जाएगा। यहाँ पे चालीस में से ग्यारह को घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, उनतीस हो जाएगा, यानी कि उनतीस बाई चालीस हो जाएगा, यानी कि चौदह पूर्णांक उनतीस बाई चालीस हो जाएगा। अब नेक्स्ट देख लेते हैं हम लोग, जैसे हम लोग ये माइनस कर रहे थे, अब इसको देख लेते हैं कि हम लोग माइनस क्यों कर रहे थे। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, अभी हम लोगों ने देखा क्वेश्चन बीस माइनस पाँच पूर्णांक एक ग्यारह बाई चालीस दिया हुआ है, तो इसको हम लोग कैसे कर सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, बीस माइनस यहाँ पे दिया हुआ है पाँच प्लस ग्यारह बाई चालीस, इसको हम लोग लिख सकते हैं, इस तरह से हम लोगों ने लिख दिया। फिर उसके बाद में इसी को हम लोग इसे भी लिख सकते हैं, बीस माइनस आपका पाँच हो जाएगा प्लस चालीस बाई चालीस हो जाएगा, फिर उसके बाद में माइनस इसको हम लोग लिख सकते हैं उनतीस बाई चालीस लिख सकते हैं, क्योंकि इसको एक करेंगे तो एक को माइनस करेंगे चालीस माइनस उनतीस तो ग्यारह बाई चालीस हो जाएगा। इस माने यहाँ को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं। तो ऐसे क्यों लिखा, तो इसको लिखने से क्या हो जाएगा, बीस माइनस तो ये हो जाएगा आपका पाँच, ये इसका मैं मतलब तो इसको इसको अगर कटा देंगे तो इसका मतलब एक हो जाएगा, यानी कि पाँच प्लस एक माइनस उनतीस बाई चालीस हो जाएगा। फिर नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट क्या है, बीस, यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस छः माइनस पाँच प्लस एक is equal to छः, छः माइनस उनतीस बाई चालीस हो जाएगा। उसके बाद में हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं, बीस माइनस छः प्लस हो जाएगा उनतीस बाई चालीस हो जाएगा। अब हम लोग देख लेते हैं बीस माइनस छः is equal to कितना हो जाएगा, चौदह, चौदह प्लस उनतीस बाई चालीस हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, चौदह पूर्णांक उनतीस बाई चालीस आपका आंसर हो जाएगा।
तो ये हम लोगों ने देख लिया कि कैसे हम लोग ये ये लॉन्ग मेथड हो गया, लेकिन हम लोग डायरेक्ट अगर निकालना हो तो यहाँ से बीस पाँच है, यहाँ पे माइनस करना है तो एक बढ़ा देंगे तो बीस माइनस छः इक्वल टू चौदह हो जाएगा, और नीचे तो चालीस रहना ही है तो चालीस को हम लोग ग्यारह से माइनस कर देंगे तो ये उनतीस हो जाएगा। बस हम लोग को इतना ही हम लोग को रखना है, लेकिन ये हमारा लॉन्ग मेथड हो गया, इससे हम लोग को कोई मतलब नहीं है और इसको हम लोग को जानना भी नहीं है। अब हम लोग कुछ और कंसेप्ट को हम लोग देख लेते हैं। और कंसेप्ट के अंतर्गत है, जैसे मान लीजिए कि इसी पर एक और क्वेश्चन को देख लेते हैं। जैसे एक हज़ार दिया हुआ है, एक हज़ार माइनस उन्नीस पूर्णांक चालीस बाई ग्यारह को आपको हमको घटाना है, तो एक हज़ार को घटाना है उन्नीस से, तो सबसे पहले बीस को घटा देंगे, तो बीस घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, नौ सौ अस्सी हो जाएगा, और नीचे तो ग्यारह रहेगा ही, सॉरी इसको इकतालीस हम लोग कर लेते हैं ना, इकतालीस करेंगे तब ना होगा, तो इकतालीस करेंगे तो इकतालीस माइनस चालीस हो जाएगा, इकतालीस माइनस चालीस का मतलब कितना हो जाएगा, ये तो इकतालीस हो जाएगा, इकतालीस माइनस चालीस इक्वल टू हो जाएगा आपका एक हो जाएगा, यानी कि नौ सौ अस्सी पूर्णांक एक बटा इकतालीस यह हमारा आंसर हो जाएगा। अब कुछ और परसेंटेज को देख लेते हैं, जैसे चार परसेंट का वैल्यू कितना दिया हुआ है आपका, एक बटा पच्चीस होता है, ये तो हम लोग जानते हैं। यदि मान लीजिए कि उसी तरह से यदि चार परसेंट की जगह पर यदि बत्तीस परसेंट पूछ देता है तो इसको हम लोग क्या करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, एक बटा पाँच पच्चीस दिया हुआ है ना, तो अब क्या करेंगे, यह यह तो हो गया आठ गुना, तो आठ गुना हो जाएगा तो सीधे आठ बटा पच्चीस हम लोग याद रखेंगे। फिर उसके बाद में अगर अड़तालीस परसेंट पूछ देता है तो अड़तालीस परसेंट का मतलब कितना हो जाता है, यह बारह गुना है तो सीधे बारह बटा पच्चीस हो जाएगा, यानी कि एक याद रखेंगे तो बत्तीस परसेंट भी अड़तालीस परसेंट भी हम लोग लिख सकते हैं। उसी तरह से जैसे मान लीजिए कि पाँच परसेंट का वैल्यू हम लोग जानते हैं एक बटा बीस होता है, और पाँच परसेंट की जगह पर यदि पूछ दे पैंसठ परसेंट कितना होगा, तो पैंसठ परसेंट पाँच तेरह पच्चीस पैंसठ यानी कि एक बटा बीस है तो तेरह बाई बीस हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोग याद रखेंगे। उसी तरह से जैसे मान लीजिए पंद्रह परसेंट का वैल्यू कितना है, तो पाँच परसेंट का वैल्यू हम लोग जानते हैं एक बटा बीस है, तो ये तीन गुना है तो सीधे ये भी तीन गुना हो जाएगा तो तीन बटा बीस हो जाएगा। इस तरह से हम लोग याद रखेंगे। अब आने वाले समय में हम लोग और भी परसेंटेज के कुछ क्वेश्चन, बेहतरीन क्वेश्चन को देखेंगे, और एक दो क्लास के बाद में हम लोग जो लैंग्वेज क्वेश्चन होता है परसेंटेज का उसको हम लोग शुरू कर देंगे। तो इस तरह से आप लोगों ने देख लिया कि आज परसेंटेज का हम लोग कुछ बेसिक कंसेप्ट को हम लोगों ने जाना। आगे आने वाले क्लासेज में इससे और भी बेहतर कंसेप्ट को हम लोग परसेंटेज के अंतर्गत लाएंगे। परसेंटेज एक बहुत ही बेसिक कंसेप्ट है जिसका हर चैप्टर में यूज होता है। आप इसे बहुत ही अच्छे से पढ़िए और अपने दोस्तों और के साथ शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.